Hello students, today we will study about very short question answer of chapter 2 Components of Food, class 6 NCERT Science. First question student, write the other name of carbohydrates. कि स्टूडेंट्स कार्बोहाइड्रेट्स जो एक फूड कंपोनेंट है उसका एक दूसरा नाम क्या है? कि स्टूडेंट्स कार्बोहाइड्रेट को और हम किस नाम से जानते हैं? स्टार्च। कि कार्बोहाइड्रेट की ही सेकंड फॉर्म या अदर नेम स्टार्च है। नेक्स्ट है name the solution used to test starch. कि हमें स्टार्च का टेस्ट करना है कि हमारे फूड कंपोनेंट, हमारे फूड में स्टार्च कंपोनेंट है या नहीं। स्टार्च कहो या कार्बोहाइड्रेट्स एक ही बात है। तो इसके लिए हम फूड आइटम के ऊपर किस सॉल्यूशन का यूज करते हैं? आयोडीन सॉल्यूशन। कि हम अपने फूड आइटम पर आयोडीन सॉल्यूशन डालते हैं और अगर उसका कलर ब्लू या ब्लैक हो जाता है तो हमारे फूड आइटम में स्टार्च कंपोनेंट पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है students, name the solutions used to test protein. कि हमें प्रोटीन कंपोनेंट का टेस्ट करना है कि हमारे फूड आइटम में प्रोटीन कंपोनेंट है या नहीं। तो इसके लिए किस सॉल्यूशन का यूज करते हैं? इसके लिए स्टूडेंट्स टू सॉल्यूशन यूज किए जाते हैं। फर्स्ट कॉस्टिक सोडा, सेकंड है कॉपर सल्फेट। कॉस्टिक सोडा और कॉपर सल्फेट की हेल्प से यह टेस्ट किया जाता है कि हमारे फूड आइटम में प्रोटीन कंपोनेंट है या नहीं। Number four, an oily patch on paper shows that the food contains dash component. कि अगर पेपर पर फूड कंपोनेंट रैप करने से उस पर ऑयली पैच बन जाता है तो ऑयली पैच क्या शो करता है हमें कि उस फूड फूड के अंदर कौन सा कंपोनेंट शामिल है? फैट। कि फैट कंपोनेंट होता है स्टूडेंट्स। अगर फूड के अंदर फैट कंपोनेंट है तभी उस पेपर पर ऑयली पैच बनता है। ये सभी टेस्ट हमने चैप्टर स्टडी करते समय एक्टिविटीज में समझे थे। Question number five students, what are deficiency disease. कि डेफिशिएंसी डिसीज का मीनिंग क्या है, क्या होती है deficiency disease? The disease caused due to lack of nutrients. कि हमारे बॉडी में अगर न्यूट्रिएंट्स की लैक यानी कमी हो जाती है तो उसकी वजह से स्टूडेंट्स जो डिसीज होती है और ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं students over a long period, कि एक लंबे पीरियड तक, कि वन वीक या टू वीक में नहीं पता लगता, लेकिन अगर हम वन ईयर तक के लगातार ऐसे फूड आइटम लेते रहें जिसमें किसी स्पेशल न्यूट्रिएंट्स की कमी हो, हो जाती है, तो उसकी वजह से स्टूडेंट्स हमें डिसीज हो जाएगी, बीमारी हो जाएगी कोई, आर कार्ड डेफिशिएंसी डिसीज। तो उसी डिसीज को डेफिशिएंसी डिसीज के नाम से जाना गया है क्योंकि वह किसी खास न्यूट्रिएंट्स की कमी की वजह से हुई है। Question number six, write two name of deficiency disease, कि किन्हीं भी डेफिशिएंसी डिसीज के टू नेम लिखने हैं। इसके लिए हमने एक टेबल भी लर्न की थी चैप्टर में, जैसे स्कर्वी एंड बेरी बेरी। इसके अलावा और भी होते हैं स्टूडेंट्स, रिकेट्स है, कोई भी टू डिसीज के नेम लिख सकते हैं। नाइट ब्लाइंडनेस है, बहुत सारी डिसीज होती हैं जो डेफिशिएंसी की वजह से होती हैं। Question number seven, what is the importance of water in our body, कि हमारी बॉडी में वाटर की क्या इम्पोर्टेंस है कि हम फूड आइटम्स खाने के बाद वाटर क्यों लेते हैं, कि water helps our body to absorb nutrients from food, कि फूड में जो न्यूट्रिएंट्स यानी कंपोनेंट होते हैं स्टूडेंट्स, उनको हमारी बॉडी तभी एब्जॉर्ब कर पाती है जब हम वाटर लेते हैं। हमें खाना खाने के लगभग एक घंटे के बाद ही वाटर पीना चाहिए। इसके अलावा जब हम कोई फूड आइटम पकाते हैं उसमें भी वाटर हम डालते हैं ताकि उसे फूड के जो न्यूट्रिएंट्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, उसे हमारी बॉडी आसानी से एब्जॉर्ब कर सके। Question number eight, what is the importance of roughage, कि रफेज नाम का जो न्यूट्रिएंट्स है उसकी क्या इम्पोर्टेंस है इन आवर बॉडी, कि हमारी बॉडी में क्या इम्पोर्टेंस है। Roughage helps our body to get rid, get rid का मतलब है स्टूडेंट्स किसी चीज़ से छुटकारा पाना या किसी चीज़ को रिमूव करना या बॉडी से बाहर निकालना, कि रफेज हमारी हेल्प करते हैं कि हमारी body get rid of undigested food, कि फूड का जो पार्ट अनडाइजेस्टेड बच जाता है उसे हमारी बॉडी से रिमूव करने में रफेज नाम के कंपोनेंट्स हेल्प करते हैं। अगर हम, और रफेज हमें कहाँ से मिलते हैं students? Fresh fruit and vegetable. तो हम जब भी फूड आइटम लेते हैं तो साथ में वेजिटेबल्स अवश्य ही लेते हैं ताकि हमारी बॉडी में वो हमारी हेल्प करें। अगर हम मैदे से बने हुए चीज़ें लगातार खाते रहें तो वो हमारी बॉडी के अंदर चिपकने स्टार्ट हो जाते हैं स्टोमैक के अंदर। और वेजिटेबल्स हमें हेल्प करेंगी अनडाइजेस्टेड फूड को हमारी बॉडी को छुटकारा पाने में। Question number nine, why are minerals essential? कि मिनरल्स क्यों ज़रूरी हैं फॉर our body? कि फूड के अंदर जो मिनरल्स होते हैं, मिनरल्स भी एक तरह के कंपोनेंट्स हैं, फूड कंपोनेंट, कि वो क्यों ज़रूरी हैं। Minerals are essential for proper growth of our body, कि हमारी बॉडी की अच्छी तरह से ग्रोथ हो सके, इसके लिए हम ऐसे फूड आइटम लेते हैं जिनमें मिनरल्स पाए जाते हैं। लास्ट क्वेश्चन है students, question number ten, which disease is caused by deficiency of a iron? कि आयरन की डेफिशिएंसी से, आयरन भी क्या है स्टूडेंट्स, एक मिनरल है जो कि ग्रीन वेजिटेबल्स में पाया जाता है। अगर उसकी हमारी बॉडी में डेफिशिएंसी यानी कमी हो जाएगी तो वह किस डिसीज का कॉज यानी रीज़न बनेगा, तो उसकी वजह से हमें अनीमिया नाम की डिसीज हो जाती है, जिससे हमारी बॉडी में ब्लड की कमी हो जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, ये आपको आज लर्न कर लेने हैं, चैप्टर टू को अच्छी तरह से तैयार कर लेना है ताकि हम इसका ऑनलाइन क्लास टेस्ट ले सकें। Okay student, thank you.